हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो आप लोगों ने कमेंट किए हुए उन सभी कमेंट का वन बाय वन मैं आप लोगों को आंसर देने वाला हूँ। और यहाँ पे आप लोगों को बता दूँ कि आज सुबह जो है मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाई हुई थी और जिस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि जिन भी स्टूडेंट ने अपनी जो बैक Assignment और बैक एग्ज़ाम के फॉर्म फिल किए हुए तो उनके जो Assignment हैं और जो एग्ज़ाम है वो कब होने वाले हैं। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी हुई है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को एंड तक देखना है। एंड में आपको जो है इस कुछ इस प्रकार से यहाँ पे एक वीडियो का आइकन शो होगा, उस पर क्लिक करके आप लोग जो हैं उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे जो आपके कमेंट्स हैं उनका आंसर देता हूँ पहले मैं। तो सबसे पहला यहाँ पे कमेंट है कि जो बुक हैं वो डाउनलोड तो हो रहे हैं बट जो फाइल है वो ओपन नहीं हो रही है। तो थोड़ा इशू हो रहा होगा, कुछ टाइम के बाद ट्राई कीजिएगा, हो जाएगा वो। अगर वहाँ पे फ़ाइल आपको शो हो रही है तो थोड़ा टाइम लेगा वो ओपन होने में, तो आप वेट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, यहाँ पे इन्होंने पूछा हुआ है कि फ़र्स्ट और सेकंड Assignment किन किन के हो रहे हैं। तो जो जो फर्स्ट और सेकंड Assignment होंगे वो बीए फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट के होंगे, ठीक है। उसके बाद आरती बोरा हैं, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि बीए फर्स्ट सेमेस्टर वाले अपने एग्जामिनेशन सेंटर चेंज कब कर सकते हैं। तो वहाँ पे जो है मैंने एक वीडियो बनाई हुई है कि कैसे आप लोगों को जो है अपना जो एग्जामिनेशन है वो सेंटर चेंज कर सकते हैं आप लोग। आप उस वीडियो को देखिए, अगर वहाँ पे आपका ऑप्शन आ रहा है चेंज करने का तो आप कर सकते हैं उसको चेंज। उसके बाद यहाँ पे अभिषेक है, इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि बीए फर्स्ट ईयर में बैक थी, थर्ड ईयर की बैक फॉर्म फिल हो गया है और फर्स्ट ईयर का नहीं हो रहा है। तो कोई बात नहीं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कीजिए, मैं आपको वहाँ पे आंसर बता दूँगा सॉल्यूशन। नीचे कमेंट बॉक्स में मैंने आप लोगों के साथ जो मेरा इंस्टाग्राम आईडी है वो शेयर किया हुआ है, तो क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम पे। उसके बाद नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि बीए फर्स्ट ईयर बैक वालों के एग्ज़ाम कब होंगे। तो एक वीडियो बनाई हुई है मैंने जिसमें मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि आपके जो बैक एग्ज़ाम है वो कब होंगे। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पे आपको जो है वीडियो का आइकन्स होगा, उस वीडियो को देखिए, आपको पता चल जाएगा कि कब आपके जो हैं Assignment और जो आपके एग्ज़ाम है वो कब होंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने लिखा है कि फ़ीस जो है वो कट गई है और दिखाई दे नहीं रही। तो अगर फ़ीस कट चुकी है और शो नहीं हो रही है तो आपको अपना जो स्टडी सेंटर है वहाँ पे जाना है, वो आपको बता देंगे आगे आपको करना क्या है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने यहाँ पे पूछा है कि सिक्योरिटी फॉर्म भरेंगे तो उसके रिजल्ट कब तक आएगा। तो जो रिजल्ट है वो आपका एक या दो महीने में आ जाता है उसका, ठीक है। सिक्योरिटी का जो भी फॉर्म फिल करेगा उसका जो रिजल्ट है वो कुछ टाइम के बाद आ जाता है। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि सिक्योरिटी फॉर्म फिल करने से अच्छा है आप बैक फॉर्म फिल कर लीजिए, क्योंकि फ़ीस आपकी जो है सेम होती है।
और सिक्योरिटी में अगर आपके मार्क्स काउंट नहीं होंगे उतने ही नंबर आपको दिए जाएंगे। और अगर आप बैक फॉर्म फिल करते हैं तो उसमें आपके पास चांस होता है कि आप कुछ अच्छा लिख के जो है अच्छे मार्क्स लेके आएँ। फिर एलेक्स हैं, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि इन्होंने मार्च में एडमिशन लिया था तो Assignment कब होंगे। तो Assignment जो है आपके अभी स्टार्ट होने वाले हैं कुछ टाइम के बाद, जब भी होंगे मैं आपको WhatsApp Group पे बता दूंगा। WhatsApp Group ज्वाइन कर लीजिएगा सभी लोग। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया हुआ है अभी तक तो नीचे कमेंट बॉक्स में WhatsApp Group का लिंक दिया हुआ है, तो क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। फिर नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने लिखा है कि बीए थर्ड ईयर के two thousand twenty four twenty four के फॉर्म कब फिल होंगे। तो अभी जब फरवरी में एग्ज़ाम होंगे तो उसके बाद जो है आपके एडमिशन शुरू हो जाएंगे, तो आप ले सकते हैं एडमिशन उस टाइम। उसके बाद इन्होंने नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने लिखा हुआ है कि एग्ज़ाम आठ सब्जेक्ट का होगा क्या। जी हाँ, जो सब्जेक्ट हैं आपके सभी सब्जेक्ट का आपका एग्ज़ाम होगा। फिर नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने लिखा हुआ है कि Assignment ऑफलाइन होंगे, सेंटर में जमा करो। Assignment जो है आपके ऑनलाइन होंगे मे बी, जो है अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि आ, तुम सब्जेक्ट को ब्लर कर दे रहे हो लास्ट में, तो भाई वहाँ पे थोड़ा इशू हो रहा होगा इसीलिए हो रहा है ये, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने लिखा है कि Assignment की साइट ओपन कब होगी, कब से स्टार्ट होंगे। तो Assignment जो है साइट पे जब भी ऑप्शन आएगा मैं आप लोगों को बता दूंगा, आप चेक कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि इन्वायरमेंटल स्टडीज इस subject B B A V S C zero nine value added course first semester के लिए भी है। जी हाँ, ये जो है कंपलसरी है, अगर आपने एडमिशन लिया हुआ है तो उस टाइम आपको वहाँ पे जो है शो हो रहा होगा V S C zero nine करके कोड होगा सब्जेक्ट का, वो आपका इन्वायरमेंटल साइंस का ही सब्जेक्ट है। और ज़्यादातर जो स्टूडेंट है वो इन्वायरमेंटल साइंस में ही फेल होते हैं, तो आपको जो है इन्वायरमेंटल साइंस जो सब्जेक्ट है आपका उसको ध्यानपूर्वक करना है। और मैंने आपके लिए जो क्वेश्चन पेपर है वो भी सॉल्व किए हुए लास्ट सेवन ईयर के इन्वायरमेंटल साइंस के, तो आप उनको देख के अच्छे मार्क्स ला सकते हैं अपने एग्जाम्स में। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने लिखा है कि Assignment कब स्टार्ट होंगे। तो Assignment जब भी स्टार्ट होंगे मैं बता दूंगा, अभी तो नहीं हो रहे हैं आप लोगों के। उसके बाद नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने लिखा है कि सेकेंड ईयर के जो फॉर्म कैसे भरें, बैक फर्स्ट ईयर में बैक आई है। तो आप सेकेंड ईयर के जो फॉर्म है वो अभी फिल कर सकते हैं, फरवरी में फॉर्म आपके फिल होंगे तो उस टाइम आप फॉर्म जो है उसको फिल कर लीजिएगा। और फर्स्ट ईयर में अगर आपकी बैक आई हुई है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मैंने आपको जो है मेरा जो इंस्टाग्राम आईडी है उसका लिंक दिया हुआ है, तो क्लिक करके मुझे वहाँ पे मैसेज कर लीजिए, मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपको फॉर्म फिल करना है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने पूछा हुआ है कि प्लीज़ शेयर सीजन 2023 लिस्ट। तो जो लिस्ट है वो मेरे पास नहीं है भाई, आप जो है आपका जो स्टडी सेंटर है वहाँ पे जाके बात कीजिए इससे रिलेटेड। फिर नेक्स्ट कमेंट है यहाँ पे कि बैक वालों के ऑनलाइन Assignment कब होंगे। तो जो बैक वालों के जो ऑनलाइन Assignment होंगे उनकी जो डेट है अभी नहीं आई हुई है, जल्दी ही उनकी जो डेट है वो आ जाएगी। तो जब भी डेट आएगी मैं आप लोगों को बता दूंगा। और दोस्तों ये आपके कुछ कमेंट थे जिनका आंसर मैंने आपको इस वीडियो के थ्रू दिया। और यहाँ पे आप लोगों को बताऊं कि जो आपके Assignment जो अभी बैक फॉर्म फिल हो रहे हैं तो यहाँ पे आपको जो है वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं।
चलो हम देखते हैं। वो रहते आते ना करेंगे हाँ।
तो चलिए दोस्तों, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल पे पहली बार आ रहे तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर लीजिएगा।
बहुत है आप ही क्यों आप ही क्यों आप अच्छे से
तो चलिए मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.
और और ये प्रॉब्लम बोलते हैं मतलब इंग्लिश।